हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मैगी। तो वैसे तो सिंपल ही मैगी बना लेती हूँ, पर आज बेटी की डिमांड है कि मसाले वाली मैगी चाहिए, तो मैं बनाने जा रही हूँ। तो देखिए, मैंने ले लिया है एक टमाटर, प्याज, एक मीडियम साइज़ का ही प्याज था, और दो हरी मिर्च और ज़रा सी अदरक, मतलब बिल्कुल थोड़ी सी अदरक। आप डालना चाहें तो डालें, नहीं डालना चाहें तो कोई वो नहीं है, पर मैंने डाल दिया है। और दो पैकेट मैगी है, ये छोटा वाला पैकेट है जो चौदह रुपये का मिलता है वो है। और थोड़ी सी मटर और एक आलू है मीडियम साइज़ का। तो मैंने सबको ले लिया है। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, मैं गैस को जला लेती हूँ और उसके बाद में इस पर रख देंगे कढ़ाई। और फ्रेंड्स, आप सब लोगों ने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिए, और मेरे वीडियो को लाइक शेयर भी करिए और मुझे कमेंट करके बताइए मेरे वीडियो कैसे लगते हैं आप लोगों को, तो मुझे अच्छा लगेगा। और नए नए वीडियो आप लोगों के लिए मैं लाती रहूँगी। तो देखिए, मैंने कढ़ाई को रख दिया है और उसमें डाल दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल, और इस तेल को गर्म हो जाने देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे जीरा थोड़ा सा, ये देखिए बस आधी चम्मच, और जीरे को अच्छे से पकने देंगे। उसको चलाते रहेंगे और अच्छे से पका देंगे जीरे को। और फ्रेंड्स, सुबह सुबह सर्दी बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ठंडा मौसम है आज तो, पर काम तो करना ही पड़ता है। तो मैं सुबह सुबह ही अपना लग गई हूँ नाश्ता बनाने में, फिर अभी खाना भी बनाना है। तो ये देखिए, हमारा जीरा पक गया है और उसके बाद में हम डाल देंगे हरी मिर्च इसमें और अदरक जो हमने छोटा छोटा काटा था, और उसके बाद ही डाल देंगे प्याज और इसको अच्छे से चलाते हुए पका लेंगे। और फ्रेंड्स, आप लोग बताइए आप लोगों को सुबह नाश्ते में क्या अच्छा लगता है। तो और अगर आप चाहते हैं मैं कुछ आप लोग जो बताएं वो रेसिपी बनाऊं तो आप लोग ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा, मैं बना बना के दिखाऊंगी आप लोगों को। और राजस्थानी कोई डिश अगर आप लोगों को पसंद है तो ज़रूर से बताइएगा, वो भी मैं बनाऊंगी। तो ये देखिए, ये मैं अच्छे से चलाते हुए इसको भून लेंगे और इसमें टमाटर डाल देंगे। अब जब प्याज और हरी मिर्च वगैरह हमारा पक जाएगा ना, तभी हम इसमें टमाटर डाल देंगे। ये देखिए, इसको भी चलाते हुए पका लेंगे अच्छे से। प्याज को फ्रेंड ज़्यादा नहीं भूना है मैंने, बस हल्का सा, मतलब थोड़ा सा कच्चापन उसका हट जाएगा, बस इतना ही। ऐसा ही हम लोग को अच्छा लगता है। और थोड़ा सा मसाले इसमें डाल देंगे, जैसे कि हल्दी और धनिया पाउडर थोड़ा थोड़ा सा ही डालना है, और थोड़ा सा गरम मसाला, गरम मसाला पिसा हुआ पाउडर मतलब गरम मसाले का, और थोड़ा सा नमक।
थोड़ा ही डालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि अभी हम इसमें वो मैगी मसाला जो निकलता है ना उसमें वो भी डालेंगे, तो इसी वजह से मसाला हमने थोड़ा थोड़ा ही डाला है। पर ये मसाला भी डाल देते ना उसके साथ में तो टेस्ट दुगना हो जाता है, बहुत अच्छी मैगी लगती है फिर खाने में। तो अभी देखिए हमारा टमाटर भी गल गया अच्छे से, पक गया है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू और मटर, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इसी मसाले के साथ में। ये देखिए चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे हल्का सा एक दो मिनट, इसको चलाते रहेंगे। देखिए नीचे से थोड़ा सा चिपकने लगा है, तो इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे इसी में। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि आलू हमारे कच्चे हैं ना, तो आलू और मटर पक जाएगा अच्छे से, तो इतना पानी डाल देंगे इसमें। ये देखिए इसको ऐसे करके, और आंच को धीमा ही रखेंगे, ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है वरना पानी जल जाएगा और हमारे आलू और मटर अच्छे से पक नहीं पाएंगे। तो इधर तब तक हम, जब तक हमारे आलू और मटर पक रहे हैं तब तक हम लोग मैगी को पैकेट से निकाल लेते हैं। ये देखिए। और फ्रेंड्स आप लोग बताइए, आप लोग मैगी कैसे पसंद करते हैं? ये जैसी मैं बना रही हूँ मसाले वाली इस तरह की, या सादी, मतलब सादी का मतलब सिंपल जैसी आती है, बस पैकेट खोला और बस डाल दिया। और वैसे भी अच्छी लगती है, छोटे बच्चों को तो वही पसंद आती है ज़्यादातर। हम लोग भी कभी-कभी खाते हैं जब कभी वैसे टाइम नहीं होता है और मैगी खाने का मन है तो बस झटपट से पैकेट खोला और बस बना लिया, तो वो भी काफ़ी टेस्टी लगती है। लेकिन अगर आपके पास टाइम है और इस तरह की बना लें तो फिर इसकी तो बात ही अलग होती है। सब्जियां भी साथ में हैं और खाने का टेस्ट भी बढ़ जाता है अच्छे से और बहुत टेस्टी लगती है। तो ये देखिए मैगी को हमने कर लिया है और इसमें दो पैकेट मसाला निकला है क्योंकि दो पैकेट मैगी थी हमारी। तो फ्रेंड्स इसमें हम एक ही पैकेट डालेंगे क्योंकि हमने और भी मसाले डाले हैं ना साथ में, तो इसलिए हम दोनों पैकेट का यूज़ नहीं करेंगे। तो ये देखिए उबाल आ चुका है और हमारे आलू और मटर गल गए हैं और बाकी तो अभी मैगी के साथ में पक जाएंगे। और तो मतलब आधा पक चुके हैं, बाकी अभी जब मैगी डालेंगे ना हम लोग तो उसके साथ में भी पक जाएंगे ये। ये देखिए दोनों पैक, दोनों मैगी हमने डाल दिया है। अब इसको एक दो मिनट ऐसे ही रहने देंगे, उसके बाद में फिर इसको चला देंगे। ये देखिए ऐसे अच्छे से।
बस ऐसे ही इसको रहने देंगे एक दो मिनट। पकने के बाद में जैसे ही ये स्टीम होगी ना, वो अपने आप ही हो जाएगी अलग अलग। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल अलग अलग सी होने लगी है ना। अभी जैसे जैसे ये पकती जाएगी बहुत अच्छे से अलग अलग हो जाएगी खिली खिली सी मैगी हमारी। और हमारा आलू मटर भी पक जाएगा साथ में। इसको चलाते रहेंगे। आँच को हमने धीमा ही रखा है फ्रेंड्स, धीमी आंच पर ही इसको पकाना है। ये देखिए इसको बस ऐसे ही चलाते रहना है हल्के हाथ से। अब हम इसमें डाल देंगे मैगी मसाला, जो पैकेट में निकला था ना वही बस एक पैकेट ही डालना है फ्रेंड्स। एक पैकेट हम बाद में यूज़ कर लेंगे कभी। दोनों पैकेट आप डाल सकते हैं अगर ज़्यादा स्पाइसी या ज़्यादा मसाले वाला चाहिए तो, पर हमने क्योंकि और भी मसाले यूज़ किए हैं पहले भी, हमने इसमें धनिया पाउडर और वो हल्दी और गरम मसाला सब डाला हुआ है ना, तो इस वजह से ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं है। तो एक पैकेट काफ़ी है हमारे लिए, तो एक ही पैक पाउच डाल दिया हमने इसमें। और इसको भी चला के अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, और हमारे टमाटर मटर आलू सब अच्छे से पकते जा रहे हैं मैगी के साथ में। इसको बस ऐसे चलाते रहेंगे। ये देखिए इसको बीच बीच में थोड़ा सा उलट पलट करते रहना है फ्रेंड्स, नहीं तो ये चिपक जाएगी नीचे से कढ़ाई में। और ये देखिए एक पैकेट बचा है हमारा, तो इसको हम रख देंगे, फिर बाद में कभी यूज़ कर लेंगे जब भी मैगी बनाएंगे। अगर इसको मैगी के अलावा अगर सब्जी में भी, जैसे सूखी सब्जी हम लोग बनाते हैं ना, आलू की भुजिया या कुछ वैसा, तो उसमें भी अगर डालते हैं तो उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अक्सर मैं यही करती हूँ, अगर बच जाता है पाउच तो सूखी सब्जी जैसे आलू की बनाती हूँ उसमें यूज़ कर लेती हूँ, तो अच्छा, अच्छी लगती है उसमें भी। ये देखिए पूरा पानी हमारा अच्छे से जल गया है और मैगी भी पक गई है बहुत अच्छे से। सारी सब्जियां हमारी आलू मटर भी पक गई है और बहुत अच्छी खिली खिली सी मैगी बनी है। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर से बना के देखिएगा, ट्राई करिएगा इस तरह से, बहुत टेस्टी लगती है। और मटर आलू सब पड़ जाता है तो बच्चे भी बहुत अच्छे से खा लेते हैं इसको, और बड़ों को भी पसंद आती है। तो ये देखिए आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी। ये देखिए बिल्कुल खिली खिली सी है, बहुत अच्छे से पक गई है हमारी मैगी और सारी सब्जियां भी बहुत अच्छे से पक गई हैं इसमें। इसको आप चाहे सुबह बनाएं चाहे शाम को बनाएं, जब आपका मन हो, और ज़रूर से बनाइएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ में।